आज का मद्य प्रदेश का करेंगे आज किस करेंगे मद्य प्रदेश के किस जिले के पुलिस अदिक्षक को नीलम्बित किया गया है साथी साथ मद्य प्रदेश में उपचुना होना है 28 सीटों पर उससे संबंदेद भी कुछ important fact है जो आज की current affairs में हम लोग discuss करेंगे और current affairs के fact तो चलिए शुरू करते हैं जो लोग पहली बार इस channel को विजट कर रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का 20 October का मद्य प्रदेश का current affairs हमारा पहला question है उज्जेन पुलिस अधिक्छक को हटाने के निर्देश किसके द्वार दिये गया जैसा कि मैं आपको पताया था मद्य प्रदेश के किस जिले के पुलिस अधिक्छक को हटाया गया है तो वह हटाया गया है उज्जेन के पुलिस अधिक्छक को तो यह आदेश किस के द्वारा दिया गया है और किस घटना करम के वादेश से हटाया है वह साभ हम इसके अंतर गत देखेंगे तो आफसर नंबर एक है माननी ये सिबराज सिंग चुहान दोरा नरूत तम्मिसराजी दोरा मुख सचिव दोरा या इन में से कोई नहीं तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मौनिय मुकमंतरी सिवराज सिंग चोहांजी द्वारा उज्जेन पुले सदिक चक को हटाए जाने के निर्देश दिये गए हैं क्यों दिये गए हैं बिगत कुछ दिन पहले आपने काफी दुकत घटना देखी होगी मद्द प्रदेश में पहली वार इस तरीकी की घटना इतने वड़े स्थर पर सामने आई है कि उज्जेन में जहरीली सराब पीने से कुछ लोगों की मृत्य हुई और यह आपने आप में काफी वड़ी और हर्दा इबरार्दा घटना थी जिसका मुखमंतरी जी ने ततकाल संग्यान लेते हुए कठोर से कठोर कारवाई करते हुए वो पुले सदिक चक को हटाया है उज्जेन के और इसमें साप साप जिस तरीके से पुलिस की गलती समझ में आई है उस पर कारव की है मानिनी मुखमंतरी सिवराज सिंग जी चौहान द्वारा ओप्सन नमर दो देखेंगे आप नरुत्तम मिष्रा मद्द प्रदेश के ग्राय मंतरी है साथी साथ इनके पास जेल मंतरा लाए एवं संसदीकार मंतरी का भी कारवार है इन्होंने अभी एक एप लॉंज किय देखते हैं उज्जेन पुलिस अधिक चक को हटाने के नर्देश उज्जेन में हुई मोतों के मामले में मुखमंतरी ने अपनाया गंभीर रुक अपर मुक्सचिप ग्रह को दिये जाज का ब्यारा मुखमंतरी स्री सिवराज सिंग चोहान ने उज्जेन में तीन दिन पू नगर पुलिस अधिक चक इट मींज सी एस पी के निलंबन के निर्देश भी दिये हैं उज्जेन के खाराक हुआ थाना के टी आई और अन्य अमले को पूर्व की ही में घटना में लापरवाही का दोसी मानती होई निलंबित किया जा चुका है मुखमंतरी स्री चोहान ने इस तरह की अवेद गती वीदियों में लिप्त माफिया की बुर्द सक्त कारवाई के निर्देश दिये हैं उन्होंने कहा कि अभ्यान चला कर प्रदेश स्तर पर इसकी कारवाई की जाए चलिए देखते हैं क्या नाम है किन किन को हटाया गया है काफी इंपोर्टेंट है य को पुलिस अधिक चक उज्जेन पदस्त किया गया है तो जो सहडोल के पुलिस अधिक चक थे सतंदर कुमार सुखला अब उन्हें उज्जेन पदस्त किया गया है स्री मनोज कुमार सेंकी पदस्ता अपना सहायक पुलिस महानिरीक चक पुलिस मुख्यला भौपाल की गई ह स्री अवदेश कुमार गोश्वमी पुलिस अधिक चक पी टी सी इंदोर को पुलिस अधिक चक जला सहडोल पदस्त किया गया है तो यह सब कुछ important fact थे which is very very important so that is why today I including in my current affairs तो चलिए आई यह देखते हैं इसके बाद हम हमारा next question देखते हैं मद्धिप्रदेश उप्चनाओं में नाम बापसी की प्रिकिरिया किस दिनांक तक रहेगी काफी important है question है जो नाम बापसी की प्रिकिरिया है वह किस दिनांक तक रहेगी आपका option number 1 है 19 October 2020 option number 2 है 20 October 2020 और option number 3 है 21 October 2020 और option number 4 है इन में से कोई नहीं तो इसका right answer है दोस्तों 19 October 2020 लास्ट डेट होगी मद्धिप्रदेश उप्चनाओं में नाम बापसी की प्रिकिरिया की और इसके बाद नाम बापसी की प्रिकिरिया खतम हो जाएगी जैसा कि सभी को मालूम है लगवग 28 विधान सवाओं में उप्चनाओं में मद्धिप्रदेश में और यह important fact देखते हैं जैसे की मतदान कब होना है तीन नवंबर को और मतगरना कब होनी है आपकी 10 नवंबर को होगी विधान सवा उपनिरवाचन 2020 के अंतरकत कितने जिलों में आचार सहीता है अभी 19 जिलों में 19 जिलों की 28 विधान सवा चेत्रों में कुल कितने लोग अभ्यारती है इसमें सामिल 5456 अभ्यारतियों के 604 नाम निर्देशन पत्र जमा किये गए हैं तो यह काफी important fact थे जो कि मैंने यहाँ पर आप लोग उसे discuss किये साथी साथ यह भी बताना चाहूंगा मतद्प्रदेश विधान सवा उप्चनाओं पर मैंने एक separate वीडियो भी बनाया है आप चाहें तो playlist पर जाकर उसे budget कर सकते हैं उसकी PDF भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी साथी साथ यह भी बताना चाहूंगा कि जब मतद्प्रदेश का उप्चनाओं complete हो जाएगा उसके बाद उससे सम्मंद जितने भी important fact होगे उन सब को मैं discuss करूंगा आपको घवडाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है उसके बाहर किसी भी प्रकार का question जाने की संभावना नहीं होगी तो चलिए आएए देखते हैं हमारा next question नर्वदा घाटी में भी एक दुखत घटना हुई है नर्वदा नदी में दुख बस दुरगटना बस डूब कर मृत होने पर चारों मृतिकों के परीजनों को कितने रुपए की आर्थिक सहायता रासी दी गई है इस आर्थिक सहायता रासी की घुशना माननी मुखमंत्री जी द्वारा की गई है तो काफी important है यह और आपका option number एक चार लाक रुपए की सहायता पाच लाक रुपए की सहायता या इन में से कोई नहीं तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका चार लाख रुपए की सहायता रासी नर्वधा नदी में दुरघटना वस डूबने पर चार लोगों की मृत्य हुई है अकस्मिक इस पर मद्द प्रदेश शासन द्वारा चार लाख रुपए पर व्यक्ति को दिये गए है चलिए आईए देखते हैं क्या है पुरी न्यूज मृत्गों के परीजनों को चार चार लाख की आर्थिक सहायता सुईक्रित गत दिवस नर्वधा नदी में दुरघटना वस डूबने पर मृत्यों होने पर चारों मृत्यकों के परीजनों को आर बी सी छे क्लॉज फूर के अंतरगा चार चार लाख रुपए की आर्थिक सहायता सुईक्रित की गई है सुक्रबार 16 अक्टूबर को टेमरानी के ग्राम लग घौरा न इस्टित नर्वधा नदी में अमवश्या पर परिस्नान करने हैं लोग गए थे और दुरघटना वस इनकी डूब कर मृत्य हो गए चलिए आईए देखते हैं जैसा कि डेली बिसेस पर पुछताओं में आप लोगों से कॉस्चन और उन्हीं में से कुछ चुरिंदा कॉस्चन होते हैं जिनको हम यहां पर डिसकस करते हैं जिनके आंसर हम लोगों को लगता है कि काफी इंपोर्टेंट है और अन्य लोगों क की भी मदद करेंगे तो चलिए यहां पर देखते हैं जैसे कि आंसर दिया गया है लंगनुपात मैंने पूछा था 931 है सरवादे के लंगनुपात बजला मद्ध प्रदेश का है बाला घाट जिसका है 1021 और सबसे कम लंगनुपात बाला है भिंड 800 आपका 37 चलिए आईए पता चला यहां पर कि 36 गड़ो महराष्ट दोनों को टच करती है MP में सरवादेक वन बाला घाट में है काफी सही जवाब प्रमुक फसल धान है बाला घाट बेन गंगा नदी के तट पर वसा हुआ है इस जिले में किरना पूर ओद्धू एक शित्रा वस्तित है काफी इंप जिला जैसा कि हमने देखा बाला घाट है मद्ध प्रदेश का नियुनतम हमने देखा भिंड है मद्ध प्रदेश की प्रथम जनगरना काफी इंपोर्टेंट है 1881 में हुई थी 2011 में मद्ध प्रदेश की पंदरवी जनगरना थी और मद्ध प्रदेश का सरवाद एक सिसू लंगनुपाद वाला जिला कौन सा है अली राजपुर ओबारे नौल लंगनुपाद वाला जिला कौन सा देख है आपका बाला घाट और सिसू लंगनुपाद वाला जिला है आपका अली राजपुर सास 988 तता नियुनुतम सिसू लंगनुपाद वाला जिला कौन सा है मुरे किया जाता है और यह इस पेशली केंद्र गवर्मेंट द्वारा किया जाता है और 11 जुलाई को विश्वजन संख्या दिवस मनाया जाता है और 11 माई को मद्द प्रदेश में काफी इंपोर्टेंट है आप इस अंसकर को मैं सबसे इंपोर्टेंट मानूँगा आप देख सकते हैं आपर 11 माई को मद्द प्रदेश में विश्वजन संक्या दिवस मनाया जाता है तो मद्द प्रदेश में कब मनाया जाता है 11 माई को तो काफी important है इसे याद रखिए और अपना बर्ड लेबल पर मनाया जाता है आपका 11 जुलाई को तो हैं दोनों 11 एक माई है और एक जुलाई है और आप देख सकते हैं आधोन एक प्रणाली के प्रिथम जनगरना गवर्नर लाडमियों के सासनकाल में 1872 में कराई गई थी यह कुछ important fact थी और जो लोग अभी भी answer मैं participate नहीं कर रहा है मैं उनसे humble request करना चाहँगा please please participate with us it will benefit for you and other students चलिए आईद बताता हूँ मैं आप लोगों को आज का question मद्य प्रदेश का प्रतम विश्विध्यालाय का नाम क्या है और यह किस सन में और किस के द्वारा इस्थापित किया गया था और unimportant fact भी आप चाहें तो जब आब दे सकते हैं धन्यवाद दोस्तों बने रही है हमारे साथ target for IES and MPPSC with KK Thank you so much for watching this video